आप प्रेंड्स टेक्सपर चैनल पर मैं अपूर्बर साहा पहले एक वीडियो बनाया था जियो कॉलिंग प्रॉब्लेम के बाड़े में जहां पर बहुत लोग ने हेल पाया था और आप मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ जियो के स्पीड बढ़ाने के बाड़े में तो स्पीडेंग के बाड आपको सीम करड और मोबाइल नेट्वर्क जो अप्षण अपर क्लिक करना है यह आप अपर आप अप्पोर्जी जो अप्षण है पहले यहा पर बोढ़े vale ICT करेंगे अप उसके बाद आप नीचे आएंगे यहा पर आप अचिस पॉयंट नेम्स जो नीचे वह आपको आप क्लिक कीजिए अगर आपका नेट चल रहा है तो आपको उस नेट को आप करना है अभी के लिए आप आपको इंटरनेट के क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यह सारे सेटिंग्स आपको दिखाए देगा यहापर जो APN है वहापर आपको जियोनेट लिखना है तो वहापर तो लिखा हुआ है तो यही रहने देना है आपको प्रोक्सी पोर्ट वहापर जो है वहापर कुछ नहीं करना है पूर्ट पर है यहापर जो पोर्ट है यहापर जाने के बाद आपको एंटर करना है 8080 उसके बाद OK कर देना है फिर इसरनेट और पर्सवार्ट को ब्लैंक कर देना है और सरभार के जाने के बाद आपको सरभार पर जाना है सरभार के जाने के बाद www.wfgo5 फिर आपको लगाना है पर्सेंट का सिंबल 4G.com तो सरभार से आपको ठीक से नोट कर लेना है इसके बाद आप यह आपर जो नीचे आएंगे आप MNC और MCC जो है वह आपर जो है वही रहना देंगे जिए APN टाइप जो डिफॉल्ट लिखा हुआ है यहाँ पर इसको बाद में ठीक करेंगे हम आप APN APN प्रोटोकल जो है IPV6 जो है वहाँ पर क्लिक करना है IPV6 BRR जो है आप BRR पर LTE सिलेट करना है Jio 4G LTE पर ही काम करता है इसको इसके बाद आपको MBN पर कुछ नहीं करना है और APN टाइप जो है Authentication टाइप को Authentication टाइप जो है वहाँ आपर नान दिखा रहा है PAP सिलेक्ट करना है APN टाइप जो है वहाँ पर आपको Depault के बाद कॉमा क्योंको Jio जो है वह service को ज्यादा सी नहीं देने के लिए वह control करता है इसलिए हमको APN टाइप को कॉमा देने के बाद Xcap Xcap इसके बाद इससे आपको बहुत स्पीड मिलेगा और आपको यह पर सेब कर देने के बाद बैक आना है और आपको net on कर देना है मोबाइल स्वीच आप कर दीजिए दुबाडा मोबाइल स्वीच अन कर दीजिए अब आप मैं आपको स्पीड दिखाने जा रहा हूँ देखिए कैसा स्पीड हो बढ़ गया है यह देखिए किया स्पीड बहुत ज्यादा तो इसी तरह मेरा चैनल पर जूरे रहिए सब्सक्राइब कीजिए अच्छा लगा तो जूरू लाइक कीजिए शेयर कीजिए दोस्तों के साथ थैंक्यू सो माच